हेलो दोस्तों, Yatharth Hindi education classes में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम हिंदी साहित्य के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न पढ़ेंगे जो हिंदी टीजीटी पीजीटी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो आज की क्लास का पहला प्रश्न है, लोग कबीर आदि भक्तों को ज्ञानाश्रयी, निर्गुणिया आदि कहते हैं। वे प्रायः भूल जाते हैं कि निर्गुणिया होकर भी कबीरदास भक्त हैं और उनके नाम वेदांतियों के ब्रह्म की अपेक्षा भक्तों के भगवान अधिक हैं। किसका कथन है? किसके द्वारा यह कथन कहा गया है? राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन सी है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का यह कथन है। सूरदास का पद आयो घोष बड़ो व्यापारी किसकी ओर संकेतिक है? आयो घोष बड़ो व्यापारी किसकी ओर संकेतित है? राइट आंसर ऑप्शन बी है इसमें उद्धव। उद्धव की ओर संकेतिक है, यानी कि उद्धव को संकेत करते हुए आयोग घोष बड़ो व्यापारी कहा गया है, क्योंकि उद्धव के द्वारा वहाँ पर योग का संदेश लाया जाता है गोपियों के लिए, इसलिए उन्हें इस नाम से संबोधित किया था गोपियों ने। निम्नलिखित कथनों के आधार पर उपयुक्त विकल्प चुनिए। इसमें जो सही विकल्प है वह चुनना है और इसका राइट आंसर ऑप्शन डी है, जिसमें कि पहला, दूसरा और पांचवा सही हैं। पहले में है कि प्रभु जी तुम चंदन हम पानी की रचना रैदास द्वारा की गई है, यह सही है। और दूसरा है इसके लिए कबीर परिचय में अनंतदास ने कबीर के व्यक्तित्व और जीवनी से संबंधित तथ्यों का उल्लेख किया है, यह भी सही है। उसके बाद आता है पांचवा कि दादू की समग्र रचनाओं को अंग बधु शीर्षक से संत रज्जब दास ने संकलित किया था, तो यह तीनों इसमें सही हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में तत्सम शब्द है। इसमें तत्सम शब्द बताना है कि कौन सा शब्द है जो तत्सम है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, अक्षर, यह तत्सम शब्द है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन आर्य भाषाओं में शामिल नहीं है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, अरबी भाषा आर्य भाषाओं में शामिल नहीं है। संस्कृत, अंग्रेजी और फारसी आर्य भाषाओं में सम्मिलित भाषा है। निम्नलिखित में से आर्य भाषाओं में शामिल नहीं है। राइट आंसर ऑप्शन डी है तुर्की, यह आर्य भाषाओं में शामिल नहीं है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में तत्सम शब्द नहीं है। कौन सा शब्द है जो कि, कौन सा शब्द है जो तत्सम नहीं है? राइट आंसर ऑप्शन बी है इसके लिए राय। यह तत्सम शब्द नहीं है, इसके अतिरिक्त आज्ञा, सर्व और स्वामी यह तत्सम शब्द हैं। भाषा के रूप में अवधि का प्रथम प्रयोग किस रचना में मिलता है? भाषा के रूप में अवधि का प्रथम प्रयोग किस रचना में मिलता है? ऑप्शन ए, खालिक बारी में। भाषा के रूप में अवधि का पहला प्रयोग मिलता है। प्रथम राजभाषा आयोग की स्थापना कब की गई? ऑप्शन ए, ऑप्शन डी इसके लिए राइट आंसर है। सात जून 1955 को प्रथम राजभाषा आयोग की स्थापना की गई। अगला प्रश्न है, बघेली बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? बघेली बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? ऑप्शन सी अर्धमागधी से विकसित है यह बोली। स्पर्श संघर्षी व्यंजन ध्वनि कौन सी है? स्पर्श संघर्षी व्यंजन ध्वनि कौन सी है? राइट आंसर ऑप्शन डी है झ, यह स्पर्श संघर्षी व्यंजन ध्वनि है। स्वर ध्वनि के संबंध में निम्नलिखित तथ्यों पर विचार कीजिए। स्वर ध्वनि के संबंध में निम्नलिखित तथ्यों पर विचार कीजिए। ऑप्शन बी इसके लिए राइट आंसर है। ऑप्शन बी इसके लिए राइट आंसर है, जिसमें कि दूसरा, तीसरा और पांचवा। दूसरा, तीसरा और पांचवा सही हैं। दूसरा, तीसरा और पांचवा। उच्चारण की दृष्टि से मूल स्वर दस हैं। स्वर ध्वनि के उच्चारण में हवा अबाध गति से मुक्त मुख विवर से निकलती है और मात्रा के आधार पर स्वर दो प्रकार के होते हैं, ह्रस्व होते हैं और एक दीर्घ स्वर होते हैं। अगला प्रश्न है, क्रिया के संबंध में निम्नलिखित तथ्य हैं। तो क्रिया के संबंध में कौन से तथ्य इसमें सही हैं वह आपको बताने हैं। राइट आंसर ऑप्शन सी है, दूसरा, पांचवा और तीसरा तीसरा, दूसरा, तीसरा और पांचवा सही है। क्रिया के संबंध में जो क्रियाएँ वाक्य के अंत में रहकर वाक्य को समाप्त करती है वे समाप्ति का क्रिया कहलाती हैं, बिल्कुल सही है। जिस शब्द के प्रयोग द्वारा किसी वस्तु के विषय में विधान किया जाता है उसे क्रिया कहते हैं और क्रिया के मूल अंश को धातु कहते हैं। तो यह तीनों इसमें सही हैं। सूची एक और दो का मिलान कीजिए। समास है और दूसरी ओर उदाहरण है कि कौन से समास का वह उदाहरण है।
इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन डी। तत्पुरुष समास का जो उदाहरण है वह है शिवालय। द्वंद्व समास का उदाहरण है लव और कुश। अव्ययी भाव समास का जो उदाहरण है वह यथा मति और बहुव्रीहि समास का उदाहरण है चक्र पाणी। तो तत्पुरुष समास का उदाहरण है शिवालय। अगला प्रश्न है, देवनागरी लिपि के मानकीकरण के प्रयासों को पहले से बाद के क्रम में लगाए। देवनागरी लिपि का जो मानकीकरण किया गया उसमें प्रयास जो रहे किस प्रकार रहे, पहले कौन सी समिति बनी या किसके द्वारा किस परिषद का गठन किया गया था, इस तरीके से बताना है। ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर है। महादेव गोविंद रानाडे ने के सुझाव थे। फिर महाराष्ट्र साहित्य परिषद पुणे द्वारा गठित लिपि सुधार समिति, काका कालेलकर की अध्यक्षता में गठित सुधार समिति, उसके बाद आता है आचार्य नरेंद्र देव की अध्यक्षता में गठित परिषद और लास्ट में है डॉक्टर राधाकृष्ण की अध्यक्षता में गठित परिषद। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए कथन हैं अभिकथन के रूप में लिखे हैं, तो दूसरा उसके कारण के रूप में है, बताना है इसमें कौन सा सही है, कथन और कारण में कौन सा इसमें सही है। इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन ए, ए आर दोनों सही हैं, आर एक ही सही व्याख्या करता है। भौगोलिक परिवेश का भाषा के मानकीकरण की प्रक्रिया में महत्वपूर्ण योगदान रहता है और भाषा मूलतः सामाजिक उत्पाद है। सामाजिक परिवेश किसी भाषा के मानकीकरण की प्रक्रिया को गति प्रदान करने वाला सबसे सरल सबल कारण है। नीचे दिए गए हैं कथन, इसमें सही बताना है आपको कौन सा है। ऑप्शन डी इसके लिए राइट आंसर है। कथन एक असत्य है लेकिन कथन दो सत्य है। तो कथन दो क्या है? डॉक्टर नारायण उदय नारायण तिवारी के अनुसार अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी में बहुत कम अंतर है। अगला प्रश्न है, हिंदी में देवनागरी लिपि का विकास क्रम क्या है? जो देवनागरी लिपि थी उसमें लिपियों का विकास क्रम बताना है, किस लिपि का विकास कब हुआ, कैसे हुआ। ऑप्शन बी इसके लिए राइट आंसर है। ब्राह्मी लिपि का विकास, फिर गुप्त लिपि का हुआ, उसके बाद कुटिल लिपि और लास्ट में आती है देवनागरी लिपि। तो देवनागरी लिपि का विकास इस क्रम में हुआ, पहले ब्राह्मी लिपि, गुप्त लिपि, कुटिल लिपि और उसके बाद देवनागरी लिपि का विकास हुआ। हिंदी में अनुनासिक व्यंजन की संख्या कितनी है?
राइट आंसर है ऑप्शन सी पाँच। हिंदी में अनुनासिक व्यंजन की संख्या पाँच है। गोविंद बल्लभ पंत की अध्यक्षता में संयुक्त संसदीय राजभाषा समिति का गठन कब किया गया? गोविंद बल्लभ पंत की अध्यक्षता में संयुक्त संसदीय राजभाषा समिति का गठन कब किया गया? और राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन डी है, उन्नीस सौ सत्तावन में किया गया। अगला प्रश्न है, बुंदेली बोली की उपबोलियाँ कौन सी हैं? बुंदेली बोली की उपबोलियाँ कौन सी हैं? राइट आंसर है इसके लिए ऑप्शन सी, भदौरी, बनाफरी और खटोला। देवनागरी लिपि के संबंध में निम्नलिखित तथ्य मिलते हैं। देवनागरी लिपि के संबंध में कौन कौन से तथ्य हैं? ऑप्शन सी है। देवनागरी लिपि की वर्णमाला का वर्णक्रम वैज्ञानिक है। नगरों में प्रचलित होने से देवनागरी नाम पड़ा। गुजरात के नगर ब्राह्मणों के नाम पर नागरी नाम, गुजरात के नागर ब्राह्मणों के नाम पर नागरी नाम पड़ा। अवधि और ब्रज में निम्नलिखित वैषम्य मिलता है। ऑप्शन डी इसके लिए राइट आंसर है। अवधि का संबंध पूर्वी हिंदी से है, जबकि ब्रज का संबंध पश्चिमी हिंदी से है। अवधि में आई औ स्वर का उच्चारण ऐ और औ के रूप में होता है, किंतु ब्रज में ये स्वर अय औ के रूप में उच्चारित होते हैं। और अगला है कि अवधि में पुल्लिंग संज्ञा शब्दों में वा उपसर्ग जुड़ने की प्रवृत्ति मिलती है, जबकि ब्रज में प्रायः ऐसा नहीं होता। सूची एक और दो का सही सुमेल करना है। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है। तालव्य व्यंजन के अंतर्गत जो आते हैं वह है ऑप्शन नंबर थ्री में च छ ज झ। मूर्धन्य के अंतर्गत आते हैं ट ठ ड ढ। कंठ्य के अंतर्गत आते हैं क ख ग घ। और वर्त्स और वर्त्स के अंतर्गत आने वाले हैं ल स न न। अगला प्रश्न है, जिस भाषा के माध्यम से राष्ट्र की अधिकांश जनता विचार विनिमय करती है उसे राष्ट्रभाषा कहते हैं। वही यार वही राष्ट्रभाषा होती है। तो इसमें आपको सही कथन का चुनाव करना है कि कौन सा कथन सही है। और इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है। कथन एक असत्य है, किंतु कथन दो सत्य है। तो कथन एक इसमें है कि राष्ट्रभाषा नहीं कहा जाता है, उसे केवल भाषा कहा जाता है। और दो सही है कि किसी राष्ट्र में सभी प्रचलित भाषाएँ राष्ट्रभाषाएँ होती हैं, किंतु जो भाषा संपूर्ण देश की धार्मिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक परंपराओं को धारण करने में सक्षम होती है, वह भाषा राष्ट्रभाषा पद पर प्रतिष्ठित होती है। तो इसी के साथ आज की ये वीडियो यहीं पर एंड होती है। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। धन्यवाद।